दोस्तो जादू एक बहुत कमाल की चीज़ है जिसे देखकर हम काफी खुश और आच्चर चकित भी हो जाते हैं हमने कई बार जादू देखा है और हर बार नए नए जादू हमें चौंका देते हैं जादूगर इतनी बहतरिन तरीके से जादू दिखाते हैं कि हम चौंक ही ज पांच जादू के ट्रिक्स दिखाएंगे जो आपके होश उड़ा देंगे और साथ ही मैं उनके सीक्रेट्स भी आपको बताएंगे और उनकी पोल आपके सामने खुलेंगे ऐसा वीडियो आपने शायद ही कई देखा होगा इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दूस्तो ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए आप उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा कर बाजो वाली बेल पर क्लिक करके औल का ओप्शन जरूर सिलेट करें स्मार्टफोन और लैप्टॉप की तीखी ब्ल्यू लाइट से होता है आई स्ट्रेंड और वीजन लॉस आई प्रोटेक्शन के लिए इंडियन टेकिस प्रेफर करते हैं जेबरियाना कंप्यूटर आइगलासेज ज्यादा जानकरी के लिए विजिट करें जेबरियाना.in या डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर क्लिक करें नमबर पांच जादूगर आजकल कई अलग अलग और नए तरह के जादू दिखाते हैं कुछ काफी खतरनाक तो कुछ ऐसे होते हैं जिनने देखकर हम सोच में पढ़ जाते हैं कि वो जादूगर ने इस ट्रिक को किया कैसे साइमन पायरो जर्मनी के एक बहुत बड़े जादूगर है इनके जादू के ट्रिक्स दूसरे जादूगरों से काफी अलग और अनोखे होते हैं क्योंकि ये जादातर ट्रिक्स अपने आईपैड पर करते हैं किसी चीज़ को आईपैड से बाहर निकालना और उस इसे वो जादू बिल्कुल असली लगता है लेकिन आज हम आपको उन जादूं के पीचे के सिक्रेट्स बताएंगे जो आपने कहीं नहीं देखे होंगे सबसे पहले आप देखेंगे कि किस तरह साइमन ओडियंस को एक चोटे टेनिस बॉल की फोटो दिखाते हैं फिर उसे एक असली टेनिस बॉल की साइज का बनने तक जूम करते हैं फिर उसे हातों से उस स्क्रीन से बाहर निकाल लेते हैं जो एक असली टेनिस बॉल होता है तो साइमन एक आईपैड से असली टेनिस बॉल किस तरह निकाल लेते हैं तो आईए आपको बताते हैं इसके लिए वो यह लोग कोटी क्यों पहनते हैं यह जादूगर आखे टी-शेट क्यों पहनते और यही इनका हत्यार होता है इन सभी ट्रिक्स को करने का तो अब हम आपको बताते हैं कि साइमन ने इस ट्रिक को किया कैसे दरसल साइमन ने पहले ही एक टेनिस बॉल अपनी जैकेट में रखी ह हुई थी और जैसे ही उन्होंने अपने आइपैड से हाथ हटाया तो वह बॉल की फोटो आइपैड से गायब हो गई जो कि पहले ही एप में फिट किया हुआ था उसी वक्त साइमन ने अपनी जैकेट से चला किसे बॉल निकाला जिससे कि हमें लगा कि बॉल उन्होंने से एक अपने दोस्त को वीडियो कॉल करते हैं और कैमेरा के जरीए अपने दोस्त के सर पर दूद का ग्लास गिरा देते हैं जिसे देखने वालों को ऐसा लगता है कि सच में दूद कैमेरा से होकर उनके दोस्त के सिर पर गिरा है इस ट्रिक का सिक्रेट भी काफी दिल्चस् और दूद उस छोटे ग्लास में होता है लिकन बाहर से देखने पर हमें इसका पता नहीं चलता वो ग्लास इस तरह बना हुआ होता है कि अगर उसे टेड़ा कर दे तो उसके अंदर की चीज बैकर बाहर के बड़े ग्लास में जली जाती है और ग्लास के बाहर नहीं गिरती और साइमन के दोस्त वाला वीडियो तो पहले से ही recorded होता है लेकिन देखने पर ऐसा लगता है कि दूद सच में कैमेरा से होकर वाइफाइ के जरीए या फिर नेटवर्क के जरीए साइमन के दोस्त के सिर पर गिर रहा है और हम इस जादू के ट्रिक को देख कर सोच में पढ़ जाते है तीसरी ट्रिक भी वो कुछ इसी तरह करते है इस ट्रिक में साइमन अपने आइपैड पर एक बिर टैप लगा देते है और उसे चालू कर देते है जिससे उसमें से बिर निकलना शुरू हो जाती है देखने पर ये ट्रिक बहुत गजब और कमाल की लगती है लेकिन इस ट्रिक का सिक्रेट भी साइमन के जैकेट में है असल में उनकी जैकेट में एक पाइप चुपा हुआ होता है जो साइमन उस बिर टैप से जोड देते है और उस पाइप का दूसरा एंड उनके जैकेट के पाइट में एक बिर बैक से जुड़ा हुआ होता है जिससे वो बिर टैप से बाहर आती है लेकिन देखने पर ऐसा लगता है कि वो बिर सच मुच में साइमन के आईपैड से आ रही हो नमबर चार ये ट्रिक सबसे ज़्यादा अमेजिंग और बहुत फास्ट की जाने वाले ट्रिक है इसमें जादूगर कुची सेकंड में कई बाहर अपने कपड़े बदल लेती है ये ट्रिक वो लड़की इतनी तेजी से करती है कि आपके होश उड़ जाएंगे सबसे पहले ये लड़की स्टेज पे आती है और देखते ही देखते वो एक रिंग के अंदर परदे के पीजे चली जाती है और कुची सेकंड में कई बाहर अपने कपड़े बदलती है जिसे देखकर हम दंग रह जाते है आज भी इस जादू का रास किसी को नहीं पता लेकिन आज हम आपको इसका रास बताएंगे इस जादू की पोल कोलना सबसे कटीन पार्ट था दरसल इस जादू का सिक्रेट जादूगर के कपड़ों में होता है इस trick के जरीए जादूगर जो कपड़े इस्तमाल करते है वो काफी अलग और असाधरन होते है यह कपड़े specially इस जादू के लिए खास tailor से बनाये जाते है और यह काफी अलग design के कपड़े होते है जिसके कई सारे layers होते है जो कि एक दूसरे के उपर पहने हुए जादूगर आता है और उनको निकालना बहुत ही आसान होता है ये कपड़े वेलक्रो या हुक की मदद से खुल जाते है जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे है इस लड़की को देखकर ऐसा लगता है कि उसने कई सारे कपड़े एक साथ पहने हुए है क्योंकि यार इतना मूटा जैकेट कौन पहनता है और वीडियो के एंड में ये तो एकदम पतली हो जाती है और इस वीडियो में आप देख सकते है कि किस तरह ये लड़की अपने ब्लैक ड्रेस को निकाल कर चुपाने की कोशिश कर रही है इस जादू को करने के लिए काफी फूर्ती और काफी चालाकी करने पड़ती है क्योंकि चंद सेकंदों में जादूगर को लोगों को पता लगे बिना ही कपड़े बदलने पड़ते है और फटा-फट उन्हें चिपाना भी पड़ता है जो इस लड़की ने बहुत बकूबी से किया है अगला जो जादू है वह आपने शायद कई देखा होगा इस जादू में दो जादूगर है जो एक LCD स्क्रिन से एक नहीं बल्कि दो लड़कियों को बाहर निकालते है लिकिन इस जादू में सिर्फ यही ट्रिक नहीं है यह जादूगर एक असले बल्लून को भी LCD स्क्रिन के अंदर डाल देते है और उसी में से दो छत्रिया भी बाहर निकालते है तो यह कमाल का जादू जादूगर किस तरह से कर लेते है इसका ट्रिक हम आपको बताएंगे सबसे पहले आपको बता दे कि यह LCD स्क्रिन एक नॉर्मल स्क्रिन है जिस पहले से ही recorded वीडियो चल रहा होता है तो फिर यह उस वीडियो में हमारे नजरों के सामने एक बल्लून किस तरह डाल देते है और उस LCD में से दो छत्रिया किस तरह बाहर निकालते है आप ज़रा इस बलून को गौर से देखिए गौर से इसे देखने पर पता चलता है कि जादूगर बलून को LCD स्क्रिन के बहुत क्रीब ले जाता है और फिर वो उस बलून को किसी तरह से फोर्ड देता है और उसी समय LCD पर वो बलून दिखाया भी जाता है ध्यान से देखने पर आपको फूटा हुआ बलून नीचे गिरते हुए दिखाई देगा लेकिन दूर से लोगों को ये दिखाई नहीं देता अब अगर हम LCD में से छत्रिया निकालने वाले किस्टे को गौर से देखेंगे तो ये दिखाई देता है कि वो छत्रिया पहले से उनके हाथ में थी जो कि जादूगरों ने बड़ी चालाकी और तेजी से बाहर निकाली और वो हमें दिखाई भी नहीं दी बाद में उन्होंने इसे स्क्रिन के एकदम नजदिक लाकर खोल दिया अब बारी आती है लड़कियों को LCD स्क्रिन से बाहर निकालने की ट्रिक ये है कि जब एक जादूगर बड़ा सा कपड़ा LCD के सामने करने लाता है तो जैसा कि हम देख सकते है उसी की फीचे से दोनों लड़किया गुश कर नीचे बैट कर स्टेज पर आती है और वो हमें दिकाई नहीं देती और जैसे ही जादूगर उस बड़े से कपड़े को उपर करता है तो एक लड़की फॉरन खड़ी हो जाती है और क्योंकि जादूगरों ने अभी भी वो कपड़ा पूरी तरह से हाटाया नहीं है इसलिए हमें वो दूसरी लड़की नजर नहीं आती जादूगरों ने उस दूसरी लड़की को चुपाने की बहुत कुशिश करी लेकिन अगर आप पॉस करके इस वीडियो को देखेंगे तो आपको दूसरी लड़की के पैर इस लड़की के पीछे नजर आएंगे लेकिन जब पहली लड़की को उस कपड़े में वापस लपेटते है तो दूसरी लड़की फॉरन खड़ी हो जाती है और फिर जादूगर कपड़ा हटा देता है और हमें दोनों लड़किया दिखाई देती है इस तरह से ये जादूगर ये बहुत ही पेचीदा मैजिक ट्रिक पूरा करते है इस ट्रिक में आप देख सकते है कि जादूगर सबसे पहले एक बलून के उपर एक बड़ा सा कपड़ा रख देती है और उसे यहाँ वहाँ गुमाने लगती है फिर वो उस बलून को लेकर पास में रखे उस बॉक्स के पास चली जाती है इसके पास जादूगर वो बड़ा सा कपड़ा बलून के उपर रख कर उसे साइड कर देती है और खुद बॉक्स के अंदर खुद को बंद कर लेती है लेकिन कुछी देर में वो बॉक्स खुलता है और जोसेफिन उस बॉक्स में नहीं होती और उस बलून की जगह आ जाती है तो आखिर ये हुआ कैसे वो उस बॉक्स से निकली कैसे तो इस जादू का सिकरेट सुनने में काफ़े सिंपल लगता है लेकिन उसको परफॉर्म करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल असल में जब जोसेफिन उस बॉक्स के उपर चड़ती है तो उस बॉक्स के नीचे के हिस्से में एक कमपार्टमेंट होता है उस कमपार्टमेंट में उसी की तरह कपड़े पहने हुई एक लड़की छिपी हुई होती है वो जादूगर की जग़ उसी वक्त ले लेती है और उस box में बैट जाती है क्योंकि अगर आप द्यान से देखेंगे तो आपको जादूगर का चेहरा नहीं दिखाई देगा जब वो box के अंदर जाती है और जादूगर उस बलून को फोड कर उसकी जगह कपड़े के अंदर पहले ही बैट जाती है और हमें ऐसा लगता है कि जादूगर उस बॉक्स के अंदर गई है काफी लाओर मुजिक होने के कारण बलून फटने की आवास किसी को नहीं आती और ये ट्रिक जादूगर आराम से कर लेती है तो दोस्तो आपको इन सब में से सबसे जादा मज़ेदार जादू कौन सा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा इसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है अगर आप इसे सबस्क्राइब करेंगे तो हमें काफी ज्यादा खुशे होगी दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो वीडियो के नीचे लाल बटन है उस पर क्लिक करके सबस्क्राइब कर दो और बाजु वाली बेल को क्लिक करके और वाले ओप्शन को सिलेट कर दो प्लीज सबस्क्राइब करना ना भूलना